IUPAC नाम सिखाने का यह हमारा पांचवा वीडियो है। हमारे द्वारा बताए गए IUPAC नाम आपके UP board, CBSE board और आईआईटी जेईई मेंस और नीट जैसे परीक्षाओं के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं, क्योंकि हम केवल कक्षा 12 के एनसीईआरटी में दिए गए IUPAC नाम को बता रहे हैं और इन एग्जामों में एनसीईआरटी से ही क्वेश्चन लेता है। तो इस समय हमारा जो चैप्टर है वो हेलो एल्केन्स और Haloarenes है। इसमें 10.1, 10.2 नंबर के क्वेश्चन करा दिए गए हैं और 10.3 में जो आज IUPAC से रिलेटेड क्वेश्चन है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ठीक है, तो आइए जल्दी से इसको सीखते हैं। तो देखिए यहाँ 10.3 में आपके पास जो क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, ध्यान से पढ़ते हैं। निम्नलिखित कार्बनिक हैलोजन यौगिकों की संरचनाएं लिखिए। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ है, इन सभी का स्ट्रक्चर लिखना है। तो स्ट्रक्चर लिखना हमने दूसरे वीडियो में बताया था और स्ट्रक्चर लिखना बहुत ही आसान होता है यदि आप हमारे पैटर्न को फॉलो करेंगे। पैटर्न हमारा क्या है, लास्ट में आपको पकड़ना होता है। जैसे लास्ट में आप पेंटेन, तो आपको पेंट मतलब पांच कार्बन की एक चैन तैयार करनी होगी, ठीक है, जिसमें दूसरे कार्बन पर आपको क्लोरीन जोड़ना होगा, तीसरे पर सी एच थ्री मतलब मेथिल जोड़ना होगा। तो आइए ऐसा करके देखते हैं, और हमने यहाँ पर बनाया है। तो ये पांच कार्बन की चैन है, एक दो तीन चार पाँच, तो दूसरे पर क्लोरीन और तीसरे पर हमने मेथिल जोड़ दिया। इसके अलावा इसमें कुछ कहा नहीं है, पेंटेन एन का मतलब सिंगल बॉन्ड ही रहना है सब जगह, तो ये हमने कर दिया। अब बाकी कार्बन में आवश्यकता के अनुसार हाइड्रोजन जोड़े जाते हैं, तो इस प्रकार से हमको जो है two chloro three methyl pentane का स्ट्रक्चर मिल जाएगा। आप केवल ध्यान से समझिए, लास्ट में स्क्रीनशॉट लेने का मौका आपको दिया जाएगा। अगला है पैरा ब्रोमोक्लोरोबेंजीन। तो देखिए इसमें ब्रोमोक्लोरो है, तो इसमें एक जो है मेन कंपाउंड होगा। अगर आप यहाँ ब्रोमो को ऐसे हटा दें तो क्लोरोबेंजीन है, तो हमने ये क्लोरोबेंजीन बना दिया और उसके कौन से पोजीशन पर, पैरा पोजीशन पर ब्रोमो लगा दिया। तो ये देखिए आर्थो मेटा पैरा, तो ये बड़ा सिंपल स्ट्रक्चर था, हमने बना दिया। नंबर नेक्स्ट है one chloro four ethyl cyclohexane, ठीक है, तो यहां पर इसको बनाते हैं। तो साइक्लोहेक्सेन का मतलब छह कार्बन की श्रृंखला होनी चाहिए, तो हमने यहाँ बनाया, लेकिन हमने एक गलती कर दी, इसमें डबल बॉन्ड हमने लगा दिए। हेक्सेन अगर एन रहेगा तो कभी भी आपका डबल बॉन्ड नहीं लगेगा, तो ये डबल बॉन्ड इसमें नहीं रहेंगे, सिंगल बॉन्ड। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः कार्बन है। अब इसके अलावा इसमें क्या कहा था कि वन क्लोरो, कहीं भी क्लोरीन जोड़ दीजिए यहाँ पर, उसके बाद one two three four, four पर क्या था आपका एथिल, तो हमने फोर पर एथिल जोड़कर ये स्ट्रक्चर बना दिया। अगला देखिए कितना भयानक है, पहले इसका नाम देखते हैं फिर आपको इसको भी समझाते हैं, ठीक है। अगला है टू फिर यहाँ पर डैश टू क्लोरोफेनिल, ठीक है, मतलब दूसरे कार्बन पर टू क्लोरोफेनिल है, मतलब दूसरे कार्बन से फेनिल जुड़ा है और फेनिल के जो दूसरे नंबर पर आपका क्या है, क्लोरीन है। देखिए स्ट्रेट चैन के दूसरे कार्बन पर फेनिल है और फेनिल के दूसरे मतलब फेनिल के दूसरे कार्बन पर आपका क्या होगा, क्लोरो है। तो देखिए मैं यहाँ, और फिर वन पर आयोडो है और फिर ऑक्टेन, तो एक स्ट्रेट चेन बनाइए, वन पर आयोडो जोड़िए, टू पर फेनिल, और फेनिल के दूसरे पोजीशन पर आप जो है क्लोरो जोड़ दीजिए, ठीक है। ऑक्टेन में आठ कार्बन होते हैं, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ कार्बन बना दिया। वन पर आइडो जोड़ा, दूसरे पर अगर रिंग जोड़ते हो तो उसे फेनिल बोलते हैं, तो एक दो फेनिल के दूसरे समूह पर क्लोरो था, तो मैंने ये जोड़कर ये स्ट्रक्चर यहाँ पर तैयार कर दिया। अब हमारा अगला है टू ब्रोमोब्यूटेन, ये बहुत सिंपल है। ब्यूटेन के चार कार्बन लगा दीजिए और उसमें टू पर ब्रोमो बैठा दीजिए, बहुत बहुत सिंपल। तो देखिए हमने यहाँ पर लगा दिया और इधर से नंबरिंग करेंगे तो टू पर ब्रोमो आ गया, ठीक है। नेक्स्ट वाला है अब आपका फोर तृतीयक ब्यूटिल थ्री आइडो हेप्टेन। तो हेप्टेन में सात कार्बन है, तो पहले हम सात कार्बन लगाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक। और उसमें आपका थ्री पर जो है आइडो है, तो थ्री पर आइडो। अब फोर पर तृतीयक ब्यूटिल, मतलब ऐसा कार्बन जिससे तीन बार सी एच थ्री जुड़े रहेगा तो उसे तृतीयक ब्यूटिल कहते हैं। ये भी हमने आपको तीसरे वीडियो में बताया था। तो ये आपका, क्योंकि इस कार्बन से एक, तीन बार कार्बन जुड़ा है तो ये तृतीयक हो जाएगा और चार कार्बन का ये एल्किल जो है ब्यूटिल कहलाएगा, तो फोर तृतीयक ब्यूटिल। तो इस तरह से इसका स्ट्रक्चर ये मिलेगा। नंबर नेक्स्ट है वन ब्रोमो फोर द्वितीयक ब्यूटिल टू मेथिल बेंजीन। तो देखिए आपका यहाँ पर जो है मेथिल बेंजीन, तो मैं बेंजीन यहाँ पर कोशिश करूंगा कि बेंजीन यहाँ पर जोड़ दूं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। और उसके बाद क्या करें, फोर तृतीयक ब्यूटिल। तो देखिए ये जो आपका है बेंजीन के कार्बन पर कहीं से भी ब्रोमो से स्टार्ट करेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक, वन टू थ्री फोर। अब बेंजीन के फोर वाले कार्बन पर जो है ये एक दो तीन चार कार्बन का ब्यूटिल है, लेकिन इस ब्यूटिल में ये कार्बन दो कार्बन से कनेक्टेड है, इसलिए ये आपका द्वितीयक सेकेंडरी ब्यूटिल बोला जाएगा, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर कनेक्ट करके इसको भी बना दिया। और यहाँ पर जो है फोर फोर आपका, सॉरी वन ब्रोमो और फोर द्वितीयक ब्यूटिल और टू पर मेथिल है, फिर बेंजीन यहाँ पर बना दिया गया। Number next one four di bromo but two ene, मतलब वन पर ब्रोमो और फोर पर ब्रोमो और दो पर क्या लगा दीजिए इन, इस तरह से स्ट्रक्चर बन जाएगा। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तुरंत मैं दे रहा हूँ, तो इतने का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और फिर इतने का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।